हेलो फ्रेंड, gk apex में आपका स्वागत है। आज का यह टॉपिक विश्व के प्रमुख संगठन और उसके मुख्यालय पर आधारित है। इस टॉपिक से संबंधित पार्ट वन वीडियो पहले ही अपलोड किया जा चुका है, कृपया उस वीडियो को जरूर देख लें। आज हम लोग उसी टॉपिक पर डिस्कस करने जा रहे हैं। यह एक ट्रिक पर आधारित वीडियो है जो विश्व के संगठन और उसके मुख्यालय को याद करने में मदद मिलेगा। यह ट्रिक बहुत ही सिंपल भाषा में समझाया गया है। फ्रेंड्स, वीडियो के साथ अंत तक जरूर बने रहिए क्योंकि आज का यह टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक। आज हम लोग सबसे पहले दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ के बारे में पढ़ेंगे। यह दक्षिण एशिया के आठ देशों का एक संघ है जो मुख्य रूप से सदस्य देशों के बीच क्षेत्रीय सहयोग को बढ़ावा देने का कार्य करता है। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात ध्यान रखना है, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ को संक्षेप में दक्षेस कहते हैं, जबकि अंग्रेजी में उसे SAARC के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर SAARC का फुल फॉर्म से प्रश्न आते रहते हैं, इसलिए SAARC का पूरा नाम याद रखना जरूरी है। SAARC की स्थापना 8 दिसंबर 1985 को किया गया था। वर्तमान में इसका headquarter काठमांडू में स्थित है। SAARC के वर्तमान सदस्य देशों की संख्या आठ है, जबकि इसके अंतिम सदस्य देश अफगानिस्तान है। आइए इन सभी तथ्य को याद करने की कोशिश करते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि SAARC एक प्रकार की मछली भी है। यहाँ पर यह पिक जो है SAARC मछली का है। यह बहुत ही बड़ी एवं मजबूत मछली होती है, तो आपको यहाँ से जोड़कर याद रखने की कोशिश करना है। वर्तमान में SAARC का मुख्यालय काठमांडू है। यहाँ पर आपको काठमांडू में से काठ शब्द को ध्यान में रखना है। आपको सिंपल याद रखना है कि SAARC एक प्रकार की मछली है जिसकी बॉडी काठ की तरह मजबूत होती है। इसे आप जोड़कर SAARC का मुख्यालय को आसानी से याद रख सकते हैं। पहला शब्द आपको SAARC याद रखना है, दूसरा आपको काठ याद रखना है। नेक्स्ट है, इसके सदस्य देशों की संख्या आठ है। इसे हम लोग दो तरीका से याद करेंगे। यहाँ पर आपको तीसरा शब्द याद रखना है आठ, जिसे आपको काठ से जोड़कर याद रखना है। काठ अर्थात आठ। जब आपको काठ से आठ याद हो जाएगा तो इस प्रकार आपको मेंबर कंट्री की संख्या भी याद हो जाएगा, क्योंकि इसके मेंबर कंट्री की संख्या आठ है। नेक्स्ट है इसके अंतिम सदस्य देश। SAARC के सदस्य बनने वाला अंतिम सदस्य देश अफगानिस्तान है। देखिए, इसको याद करने का मैं तरीका बताता हूँ। यहाँ पर प्रश्न में अंतिम शब्द जरूर दिया रहेगा और अंतिम सदस्य बनने वाला देश अफगानिस्तान है। दोनों में एक चीज कॉमन है, वह है दोनों का पहला अक्षर अ है, अर्थात अ से अंतिम, अ से अफगानिस्तान। इस प्रकार आपको अंतिम सदस्य देश का नाम याद रखने में मदद मिलेगा। आइए अब इसकी स्थापना तिथि को याद करते हैं। इसकी स्थापना 8 दिसंबर 1985 को किया गया था। यहाँ पर SAARC के सदस्य देशों की संख्या वर्तमान में आठ है, तो आपको वहां से जोड़कर याद रखना है। SAARC की स्थापना की जो तिथि है वह है 8 दिसंबर, जबकि इसके स्थापना वर्ष 1985 है, जिसे हम लोग 1985 भी कहते हैं। यहाँ पर स्थापना वर्ष के अंतिम दो अंक को याद करने की कोशिश करेंगे।
स्थापना का अंतिम दो अंक आठ और पाँच है, तो आपको तिथि से आठ को याद रखना है, जबकि फाइव जो है SAARC से याद करना है। यहाँ पर देखिए SAARC में फाइव लेटर है, तो आपको यहाँ से जोड़कर याद रखना है। चलिए दोबारा हम लोग रिपीट करते हैं। SAARC आठ दक्षिण एशियाई देशों का संगठन है, जिसकी स्थापना 8 दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को किया गया था। वर्तमान में इसका headquarter काठमांडू है। इसके सदस्य देशों की संख्या आठ है। SAARC का सदस्य बनने वाला अंतिम देश अफगानिस्तान है। इसके सदस्य देशों की संख्या को दूसरे तरीका से भी याद रख सकते हैं। यहाँ पर SAARC की स्थापना की तिथि 8 दिसंबर है, तो आप यहाँ से मेंबर कंट्री को भी याद रख सकते हैं, क्योंकि मेंबर कंट्री की भी संख्या आठ ही है। चलिए जानने की कोशिश करते हैं कि वह कौन-कौन से देश हैं। सबसे पहले तो आपको इसके मुख्यालय से एक देश का नाम याद हो जाएगा। इसका मुख्यालय नेपाल के काठमांडू में है। पहला देश हो गया नेपाल, दूसरा हो गया भारत, तीसरा देश हो गया अफगानिस्तान, चौथा हो गया बांग्लादेश, पांचवा हो गया श्रीलंका, छठा हो गया पाकिस्तान, सातवां हो गया मालदीव, आठवां हो गया भूटान। ये SAARC के आठ देश हैं जहां से एग्जाम में प्रश्न आते रहते हैं। नेक्स्ट है दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ, जिसे संक्षेप में ASEAN के नाम से जानते हैं। यहाँ पर ASEAN का फुल फॉर्म भी ध्यान में रखना है। ASEAN का पूरा नाम Association of South East Asian Nations होता है। चलिए इसे समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर देखिए चार डायरेक्शन है। ऊपर में है उत्तर, नीचे है दक्षिण, दाहिने साइड पूरब है, जबकि बाएं साइड पश्चिम है। ये देखिए एशिया की मैप है, जिसे वर्ल्ड ग्लोब में भी दिखाया गया है। ग्लोब में देखिए यह भारत की स्थिति को दर्शाया गया है। इस मानचित्र में यहाँ पर भारत को दिखाया गया है। ऊपर का भाग हो गया उत्तर, जबकि नीचे के भाग हो गया दक्षिण। दाहिने साइड पूरब है, जबकि बाएं साइड पश्चिम है। यहाँ पर हम लोग पढ़े हैं कि आठ दक्षिण एशियाई देशों को SAARC के नाम से जानते हैं। इस दक्षिण एशिया के पूरब में दस देशों का एक संगठन है, उस संगठन को ही ASEAN के नाम से जानते हैं। यहाँ पर देखिए ASEAN को दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ कहा जाता है। इसका अर्थ है कि यह सभी राष्ट्र दक्षिण के पूर्व में स्थित है, जैसा कि हम लोग को मैप से भी स्पष्ट हो गया है। प्रारंभ में पांच देशों ने मिलकर इसकी स्थापना किया था। वह देश है Indonesia, Malaysia, Singapore, Thailand, Philippines. यहाँ पर देखिए ASEAN में पांच लेटर है, तो इस प्रकार आप जोड़कर याद रख सकते हैं। इसकी स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को किया गया था। दूसरे शब्दों में इसे कहें तो इसकी स्थापना 8 अगस्त 1967 को हुआ था। यहाँ पर SAARC एवं ASEAN की तिथि संख्या एक ही है, दोनों की तिथि संख्या 8 है, परंतु मंथ एक का दिसंबर है जबकि दूसरे का अगस्त है। यहाँ पर इसकी स्थापना का अंतिम दो अंक सिक्स सेवन है। चलिए इसे याद करने की कोशिश करते हैं। देखिए आठ के पीछे जाएंगे तो सात मिलेगा, सात के पीछे जाएंगे तो छः मिलेगा। तो इस प्रकार आपको 67 प्राप्त हो जाएगा। यहाँ पर देखिए नीचे दक्षिण है, इसके आगे हम लोग बढ़ेंगे तो पश्चिम दिशा प्राप्त होगा, जबकि इसके पीछे जाएंगे तो पूरब दिशा प्राप्त होगा। ठीक इसी प्रकार आपको आठ से पीछे जाना है। जैसे ही आठ से पीछे जाएंगे तो आपको सिक्स सेवन प्राप्त हो जाएंगे। ASEAN का सचिवालय जकार्ता में स्थित है। वर्तमान में इसके मेंबर कंट्री की संख्या दस है। जहां SAARC के सदस्य देशों की संख्या आठ था, वहीं ASEAN के सदस्य देशों की संख्या दस है। यहाँ पर केवल दो का अंतर है। एक महत्वपूर्ण बात ध्यान में रखिए, भारत ASEAN का सदस्य देश नहीं है। उम्मीद करता हूं आपको यहां तक समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है एशियाई विकास बैंक, जिसे Asian Development Bank के नाम से जानते हैं। इसकी स्थापना 1966 को हुआ था, जबकि इसका headquarter मनीला शहर में स्थित है। वर्तमान समय में इसके सदस्य देशों की संख्या 68 है। आइए इसे याद करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर देखिए इसके स्थापना वर्ष का अंतिम दो अंक 66 है। जब इसमें हम लोग दो ऐड करेंगे तो 68 प्राप्त हो जाएगा, अर्थात इसके सदस्य देशों की संख्या 68 है। तो इस प्रकार आप इसे जोड़कर याद रख सकते हैं। 66 याद करने का भी एक तरीका है, आप इसे ADB से याद रख सकते हैं। यहाँ पर देखिए डी चौथा लेटर है, बी दूसरा लेटर है। अब दोनों को ऐड करेंगे तो 6 प्राप्त होगा। तो अंतिम दो अंक जो है 66 रखना है, जबकि 66 में दो जोड़ने पर 68 प्राप्त हो जाता है, जो वर्तमान में एशियाई विकास बैंक के सदस्य देशों की संख्या है। नेक्स्ट इसके headquarter मनीला शहर में स्थित है। चलिए इसे भी याद करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर आपको शब्द याद रखना है, एशिया को विकास करना है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि किसी भी देश के विकास के लिए पैसा अर्थात मनी की आवश्यकता होती है। यहाँ पर बैंक जो है एशिया को विकास करने के लिए मनी देने का काम करती है। ऐसे भी आप देख सकते हैं बैंक का संबंध मनी से होता है। तो यहाँ से आप जोड़कर याद रखिए, एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय मनीला में है। नेक्स्ट है ब्रिक्स। यह विश्व के उभरते हुए अर्थव्यवस्था वाले देशों का संगठन है। इसका फॉर्मेशन 2009 में किया गया था। ब्रिक्स का सचिवालय शंघाई में स्थित है। वर्तमान में इसके सदस्य देशों की संख्या फाइव है। आइए इसके सचिवालय को याद करने की कोशिश करते हैं। ब्रिक्स पांच देशों का एक संघ है। यहाँ पर संघ से शंघाई याद रखना है। ब्रिक्स के वर्तमान सदस्य देशों की संख्या फाइव है। यहाँ पर उन पांच का नाम अंग्रेजी अल्फाबेट में लिखा गया है। बी से हो गया ब्राजील, आर से हो गया रसिया, आई से हो गया इंडिया, सी से हो गया चीन, एस से हो गया साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका 2010 में मेंबर बना था। चलिए नेक्स्ट organisation को देख लेते हैं।
नेक्स्ट संस्था है यूरोपीय संघ, जिसे यूरोपियन यूनियन भी कहते हैं। इसकी स्थापना 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को किया गया था। दूसरे शब्दों में कहें तो इसकी स्थापना 1 नवंबर 1993 को किया गया था। इसका headquarter ब्रुसेल्स में स्थित है। वर्तमान में इसके सदस्य देशों की संख्या 27 है। हाल ही में ब्रिटेन ने 1 फरवरी 2020 को यूरोपियन यूनियन से अलग हो गया। पहले इसके सदस्य देशों की संख्या 28 थी, परंतु ब्रिटेन के हटने से वर्तमान में इसके सदस्य देशों की संख्या 27 है। यूरोपियन संघ को संक्षेप में ईयू कहते हैं। यहाँ पर ई अंग्रेजी अल्फ़ाबेट का पांचवा लेटर है, जबकि यू इक्कीसवां लेटर है। आप इस दोनों को जोड़ोगे तो 26 प्राप्त होगा, जबकि इसकी मेंबर कंट्री की संख्या 27 है। तो इस प्रकार आप यहाँ से जोड़कर याद रख सकते हैं। यहाँ पर इन देशों में यूरो मुद्रा चलती है। चलिए इसके headquarter को याद करने की कोशिश करते हैं। यूरो एक प्रकार की नोट है, जिसे हम लोग अंग्रेजी में करेंसी कहते हैं। यहाँ पर आपको देखिए सेल वर्ड याद रखना है। किसी भी देश की आर्थिक व्यवस्था उसके सेल पर निर्भर करता है। जिस देश में वस्तु का सेल जितना अधिक होगा उतना ही उसकी आमदनी होगी, अर्थात उसके यूरो अथवा नोट की संख्या में वृद्धि होगा। यूरोपीय संघ में यूरो मुद्रा चलती है, जिसे हम लोग नोट अथवा करेंसी कहते हैं। यहाँ पर यूरो अथवा नोट की संख्या में तभी वृद्धि होगा जब इन देशों में सेल की संख्या अधिक होगा। तो यहाँ से आपको सेल से याद रखना है, अर्थात यूरोपीय संघ का मुख्यालय ब्रुसेल्स है। नेक्स्ट संगठन है नाटो। नाटो का पूरा नाम नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन होता है। इसे हिंदी में उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन कहते हैं। इसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। वर्तमान में इसके सचिवालय ब्रुसेल्स में स्थित है। नाटो के वर्तमान में सदस्य देशों की संख्या 30 है। उसका तीसवां सदस्य मैसेडोनिया है, जो 6 फरवरी 2019 को सदस्य बना। आइए इसके सचिवालय को याद करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर नाटो से एक नोट शब्द को याद रखना है। नोट का अर्थ होता है करेंसी। पहला शब्द आपको नोट याद रखना है, दूसरा शब्द आपको सेल याद रखना है। यहाँ पर देखिए आपको सेल शब्द मिल जाएगा। यदि किसी वस्तु का सेल अधिक होगा तो नोटों की संख्या में वृद्धि होगा, अर्थात नोट की संख्या वस्तु के सेल पर निर्भर करता है। तो आपको ध्यान रखना है, नाटो से नोट शब्द को जोड़ना है। दूसरा जो नोट की संख्या उस सेल पर निर्भर करता है, अर्थात नाटो का सचिवालय ब्रुसेल्स में स्थित है। यहाँ पर प्रश्न में सचिवालय के स्थान पर मुख्यालय पूछ दे तो आपको ध्यान में रखना है इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स में स्थित है। नेक्स्ट है आर्थिक सहयोग और विकास संगठन, जिसे संक्षेप में OECD कहते हैं। इसकी स्थापना 1961 में किया गया था। वर्तमान में इसका headquarter पेरिस शहर में स्थित है। यह संगठन पूरे विश्व में इकोनॉमिक कोऑपरेशन को बढ़ावा देता है। इसके मुख्यालय को ध्यान में रखिए क्योंकि यहाँ से कई बार एग्जाम में प्रश्न आ चुका है। नेक्स्ट है यूरोपियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसे संक्षेप में इसरो कहते हैं। इसकी स्थापना 1964 को किया गया था। वर्तमान में इसका headquarter पेरिस शहर में स्थित है। यह पूरे यूरोप के लिए स्पेस से संबंधित तकनीकी सहायता प्रदान करता है।
नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन, जिसे संक्षेप में इंटरपोल कहते हैं। इसकी स्थापना 1923 में किया गया था। वर्तमान में इसका headquarter लियोन शहर में स्थित है। पहला है आपराधिक, दूसरा है पुलिस। देखिए, कोई भी व्यक्ति अपराध करता है तो पुलिस उसे पकड़कर दंड देने का काम करती है। यहाँ पर कोई भी मुजरिम अपराध करके भाग जाता है। हम लोग कई बार स्पोर्ट के अंतर्गत दौड़ प्रतियोगिता को देख चुके हैं। वहाँ पर कोई एक व्यक्ति वन टू थ्री बोलता है और सभी प्रतिभागी दौड़ना शुरू कर देते हैं, अर्थात वन टू थ्री बोलने के बाद सभी भागना शुरू कर देते हैं। तो इस प्रकार आपको जोड़कर याद रखना है। पुलिस अपराधी को पकड़कर लाने का कार्य करती है। यहाँ पर आपको लाना शब्द याद रखना है। यहाँ पर देखिए, लाना शब्द एवं लियोन शब्द में समानता मिल रहा है। लाना को लियोन से जोड़कर याद रखिए। इंटरपोल में यहाँ पर एक पुलिस शब्द है। पुलिस अपराधी को पकड़कर लाने का कार्य करती है, अर्थात इंटरपोल का मुख्यालय लियोन है। नेक्स्ट है यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी। इसकी स्थापना 1975 को किया गया था। वर्तमान में इसका headquarter पेरिस शहर में स्थित है। अगर यूरोपीय अंतरिक्ष से संबंधित कोई प्रश्न एग्जाम में आ जाए तो आपको ध्यान रखना है कि अंतरिक्ष के क्षेत्र में यूरोप के दो कंट्री सबसे विकसित है, एक है रूस, दूसरा है फ्रांस। तो आपको ध्यान रखना है कि इनका headquarter फ्रांस के पेरिस शहर में स्थित है। नेक्स्ट है ग्रुप एट, जिसे जी एट के नाम से भी जानते हैं। इसकी स्थापना 1975 को किया गया था। यहाँ पर दो संस्था है, एक है यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी, दूसरा है जी एट। ये दोनों की स्थापना 1975 को किया गया था। इसकी स्थापना छह देशों ने मिलकर किया था। वह America, Japan, Britain, Germany, France, Italy. ये सभी विश्व के विकसित देश हैं। इसकी स्थापना 1975 में किया गया था। इसके एक साल बाद 1976 में कनाडा इसका सदस्य बना, अर्थात कनाडा इसका सातवां सदस्य है। इसके बाद उन्नीस में रूस आठवां सदस्य बना। इस प्रकार आप देख रहे हैं कि एक सीरीज बन गया है। वह सीरीज है सिक्स सेवन एट का। इसकी स्थापना सिक्स कंट्री द्वारा किया गया। बाद में कनाडा इसका सातवां सदस्य बना, अंतिम में इसका रूस आठवां सदस्य बना। परंतु वर्तमान समय में जी एट में केवल सात सदस्य है, क्योंकि 2014 में रूस की सदस्यता समाप्त हो गई। चलिए पेरिस में स्थित मुख्यालय को दोबारा रिपीट कर लेते हैं। पहला है आर्थिक सहयोग और विकास संगठन, दूसरा है यूरोपियन स्पेस रिसर्च organisation, तीसरा है यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी। इन सभी का मुख्यालय पेरिस में स्थित है। आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि यदि एग्जाम में यूरोपियन स्पेस से क्वेश्चन आ जाए तो उसका मुख्यालय आपको पेरिस ध्यान में रखना है, क्योंकि पूरे यूरोप में दो ही ऐसी कंट्री है जो अंतरिक्ष में काफ़ी आगे हैं। एक है रूस, दूसरा है फ्रांस। यहाँ पर दो संगठन का संबंध स्पेस से है। पहला है यूरोपियन स्पेस रिसर्च organisation, दूसरा है यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी।
दोनों संगठन में स्पेस शब्द है, अर्थात इन दोनों का मुख्यालय पेरिस शहर में स्थित है। अब फ्रांस क्या करती है? स्पेस रिसर्च से संबंधित विकास करने के लिए वह आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देता है, अर्थात आर्थिक सहयोग और विकास संगठन का मुख्यालय फ्रांस के पेरिस शहर में स्थित है। नेक्स्ट है राष्ट्रमंडल। इसका गठन 11 दिसंबर 1931 को किया गया था। दूसरे शब्दों में कहें तो इसका फॉर्मेशन 11 दिसंबर 1931 को किया गया था। वर्तमान में इसका headquarter लंदन में स्थित है। आइए इसे याद करने की कोशिश करते हैं। लंदन यूनाइटेड किंगडम का कैपिटल है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि पूरे विश्व में यूनाइटेड किंगडम ने राज किया है। यूनाइटेड किंगडम को ब्रिटेन के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर आपको मंडल शब्द याद रखना है। मंडल का अर्थ होता है ग्रुप। यहाँ पर दूसरा शब्द आपको याद रखना है राष्ट्र। पहला शब्द हो गया मंडल, दूसरा शब्द हो गया राष्ट्र। आइए यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं। ब्रिटेन जो है कई राष्ट्रों पर एक साथ शासन किया, अर्थात उसने शासन ग्रुप के माध्यम से किया। तो इस प्रकार आपको याद रखना है, राष्ट्रमंडल का मुख्यालय लंदन में है। ध्यान में रखना है लंदन जो है ब्रिटेन में है और ब्रिटेन ने कई राष्ट्र के ऊपर ग्रुप में शासन किया। नेक्स्ट है एमनेस्टी इंटरनेशनल। इसकी स्थापना 1961 को किया गया था। वर्तमान में इसका headquarter लंदन में स्थित है। देखिए, एमनेस्टी का अर्थ होता है क्षमा करना। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि ब्रिटेन कई देशों पर शासन किया है, परंतु धीरे धीरे सभी राष्ट्र स्वतंत्र हो गए। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ब्रिटेन सबको क्षमा कर दिया, जिसकी वजह से एक एक कर सभी देश स्वतंत्र हो गए। वह सभी देशों पर शासन लंदन में ही बैठकर किया। बाद में सभी देशों को लंदन से ही क्षमा कर दिया, अर्थात एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय लंदन में स्थित है। नेक्स्ट है अरब लीग। इसकी स्थापना 1945 को किया गया था। इसका headquarter काहिरा में स्थित है। आइए इसके headquarter को याद करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर आपको हीरा शब्द याद रखना है। हीरा अर्थात डायमंड। यह देखिए एक डायमंड की पीक है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि यह बहुत ही कीमती होता है। कई ऐसी हीरा है जिसकी कीमत अरब में है। तो आपको यहाँ से दो शब्द याद रखना है। पहला अरब, दूसरा हीरा, अर्थात हीरा की कीमत अरबों में है। ऐसे भी अरब के लोग काफ़ी अमीर है, उन लोगों के पास बहुत सारा हीरा है, अर्थात अरब लीग का मुख्यालय काहिरा में स्थित है। नेक्स्ट है अफ्रीकी एकता संगठन। इसकी स्थापना 2002 में हुआ था। इसका headquarter अदीस अबाबा में स्थित है। यहाँ पर आपको दो शब्द याद रखना है। पहला है बाबा, दूसरा है एकता। बाबा कहते हैं एकता में ही संगठन है। इस प्रकार आप यहाँ से आप जोड़कर याद रख सकते हैं। अर्थात अफ्रीकी एकता संगठन का मुख्यालय अदीस अबाबा में स्थित है।
नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था। इसका headquarter नैरोबी में स्थित है। यहाँ पर आपको दो शब्द याद रखना है। पहला है पर्यावरण, दूसरा शब्द रोगी याद रखना है। जिस स्थान पर पर्यावरण अच्छा होगा वहाँ पर रोगियों की संख्या कम होगा। यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय नैरोबी में है। यहाँ पर रोगी को रोगी से जोड़कर याद रखना है। नेक्स्ट है पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन, जिसे ओपेक के नाम से भी जानते हैं। इसकी स्थापना 1960 को किया गया था। वर्तमान में इसका headquarter वियना में है। यहाँ पर आपको एक शब्द याद रखना है, पीना। यहाँ पर देखिए पैक से आपको पैक याद रखना है। लोग जो है पैक लगाकर पीने का काम करते हैं। यहाँ पर जो पैक है वह 60 एम एल का है। पीना से आपको बीना याद रखना है। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायोग। इसकी स्थापना 1950 में किया गया था। वर्तमान में इसका headquarter जिनेवा में स्थित है। यहाँ पर आपको जिनेवा से जान याद रखना है, दूसरा आपको शरणार्थी याद रखना है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि कई ऐसे लोग हैं जो अपने जान बचाने के लिए दूसरे राष्ट्र में शरण लेते हैं। आपको यहाँ पर दो शब्द से याद रखना है, अर्थात संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायोग का मुख्यालय जिनेवा शहर में स्थित है। यहाँ पर केवल दो शब्द से जिनेवा को याद रखना है। पहला है शरणार्थी। शरणार्थी लोग जान बचाने के लिए किसी राष्ट्र में शरण लेते हैं। दूसरा जिनेवा से जान शब्द को याद रखना है। नेक्स्ट है रेड क्रॉस। इसकी स्थापना 8 मई अठारह को हुआ था। इसका मुख्यालय जिनेवा शहर में स्थित है। इसके संस्थापक हेनरी ड्यूनेंट थे। यहाँ से संस्थापक कई बार एग्जाम में पूछ चुका है, इसलिए इसके फाउंडर का नाम ध्यान में रखना है। देखिए रेड क्रॉस का जो सिंबल है प्लस का चिन्ह है। अक्सर हम लोग प्लस का चिन्ह डॉक्टर के यहाँ देखने को मिलता है। डॉक्टर लोगों को जान बचाने का काम करता है। आपको जान से जिनेवा याद रखना है। सबसे पहले रेड क्रॉस का सिंबल याद रखना है, दूसरा उसका अर्थ याद रखना है। यह सिंबल डॉक्टर लोग के पास देखने को मिलता है। डॉक्टर लोग जान बचाने के कार्य करता है। जान को जिनेवा से जोड़कर याद रखना है। रेड क्रॉस को तीन बार नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। पहला 1917 में, दूसरा 1944 में, तीसरा उन्नीस में। चलिए इसे याद करने की कोशिश करते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि 1918 में प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ था। 1918 के एक साल पहले उसे नोबेल पुरस्कार मिला। द्वितीय विश्व युद्ध 1945 में समाप्त हुआ था। 1945 के एक साल पहले उसे दूसरा नोबेल पुरस्कार मिला। तीसरा उसकी स्थापना के 100 वर्ष बाद उन्नीस में तीसरा नोबेल पुरस्कार मिला। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, प्रत्येक वर्ष 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति। इसकी स्थापना 23 जून अठारह सौ चौरानवे को हुआ था। वर्तमान में इसका headquarter लुसाने में स्थित है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि ओलंपिक विश्व के सबसे बड़ा खेल प्रतिस्पर्धा है। विश्व के सभी देश ओलंपिक में मेडल लाने के लिए अच्छे खिलाड़ी को भेजते हैं। यहाँ पर आपको शब्द याद रखना है लाना। जो देश सबसे अधिक मेडल जीतेगा वह देश लिस्ट में सबसे ऊपर रहेगा।
इस प्रकार आप जोड़कर याद रख सकते हैं। अर्थात अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय स्विट्जरलैंड के लुसाने शहर में स्थित है। इसकी स्थापना फ्रांस के पियरे डी कुबर्तिन ने किया था। यहाँ पर तिथि को जरूर याद रखिए, क्योंकि प्रत्येक वर्ष तेईस जून को ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट आपको याद रखना है इसके रिंग को। इसमें पांच रिंग सभी आपस में जुड़े हुए हैं। ये सभी रिंग अलग अलग महाद्वीप को प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट है विश्व वन जीव संरक्षण कोष। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में किया गया था। वर्तमान में इसका headquarter ग्लैंड में स्थित है। यह एक पांडा की पीक है जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का प्रतीक चिन्ह है। यहाँ पर यदि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का प्रतीक चिन्ह याद रहता है तो इसके मुख्यालय को आप याद रख सकते हैं। आपको ध्यान रखना है कि पांडा का गला बहुत ही बड़ा होता है। यहाँ पर गला से आप ग्लैंड याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है National Aeronautics and Space Administration, जिसे संक्षेप में नासा कहते हैं। यह अमेरिका के अंतरिक्ष संबंधी संस्था है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में हुआ था। वर्तमान में इसका headquarter वाशिंगटन डीसी में स्थित है। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात ध्यान में रखिए, वाशिंगटन डीसी में इसके अलावा भी दो संस्था का मुख्यालय है। एक है विश्व बैंक, दूसरा है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। नेक्स्ट है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, जिसे DRDO के नाम से भी जानते हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में हुआ था। अर्थात नासा एवं DRDO की स्थापना एक साथ उन्नीस सौ अंठावन में किया गया था। इसका headquarter नई दिल्ली में स्थित है। यहाँ पर आपको एक शब्द याद रखना है, रक्षा। रक्षा जो है केंद्र का विषय है और केंद्र का जो कैपिटल है वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, जिसे संक्षेप में इसरो कहते हैं। इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को किया गया था। इसका headquarter बंगलुरु में स्थित है। नेक्स्ट है फुटबॉल एसोसिएशन के अंतर्राष्ट्रीय महासंघ, जिसे फीफा के नाम से जानते हैं। इसकी स्थापना 1904 में किया गया था। चलिए इसे याद करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर देखिए इसका अंतिम अंक चार है। इसे दो शब्दों से याद करेंगे। पहला फुटबॉल, इसमें देखिए चार अक्षर है, और दूसरा है फीफा, इसमें भी देखिए चार लेटर है। तो इस प्रकार यहाँ से जोड़कर आप अंतिम अंक याद रख सकते हैं। इसका headquarter ज्यूरिख में है। फीफा द्वारा आयोजित सबसे बड़ा टूर्नामेंट विश्व फुटबॉल होता है। यह प्रत्येक चार वर्ष के बाद होता है। यह विश्व कप अलग अलग स्थानों में होता है, परंतु किसी भी देश की मेजबानी फीफा के जूरी द्वारा डिसाइड किया जाता है। विश्व कप की मेजबानी किस देश को देना है यह डिसाइड फीफा के जूरी करता है। तो इस प्रकार आप इस कहानी के माध्यम से याद कर सकते हैं। फीफा का headquarter ज्यूरिख शहर में स्थित है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद, जिसे ICC के नाम से भी जानते हैं। इसकी स्थापना 15 जून 1909 को हुआ था। वर्तमान में इसका headquarter दुबई शहर में स्थित है। चलिए इसके headquarter को याद रखते हैं। यहाँ पर आपको एक शब्द अमीर याद रखना है, दूसरा शब्द आपको क्रिकेट याद रखना है। आज क्रिकेट में इतना पैसा है जो खिलाड़ी वर्तमान समय में भारत में क्रिकेट खेल रहा है वह बहुत ही अमीर हो गया है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है पहला क्रिकेट, दूसरा याद रखना है अमीर, क्योंकि आज के डेट में क्रिकेट खेलकर बहुत लोग अमीर हो गए हैं। तीसरा ध्यान रखना है कि दुबई संयुक्त अरब अमीरात में स्थित है, अर्थात अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्यालय संयुक्त अरब अमीरात के दुबई शहर में स्थित है। नेक्स्ट है विश्व बैडमिंटन संघ। इसकी स्थापना 1934 में किया गया था। इसका headquarter कुआलालंपुर में स्थित है। चलिए इसके headquarter को याद करने की कोशिश करते हैं। आपको यहाँ पे दो शब्द याद रखना है, पहला बैडमिंटन, दूसरा कुआलालंपुर। देखिए हमारे देश में सबसे ज़्यादा क्रिकेट खेला जाता है। हमारे देश में कोई भी गांव अथवा शहर ऐसा नहीं है जहां पे क्रिकेट नहीं खेला जाता है, जबकि बैडमिंटन केवल शहरों में खेला जाता है। बैडमिंटन खेल गांव में बहुत ही कम देखने को मिलता है। यहाँ पर देखिए कुआलालंपुर किसी गांव का नाम महसूस होता है, तो इस प्रकार यहाँ से आप जोड़कर याद रख सकते हैं। अर्थात विश्व बैडमिंटन संघ का मुख्यालय कुआलालंपुर शहर में स्थित है। फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप एक से दो बार देख लेंगे तो सभी तथ्य आपको आसानी से याद हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आज का यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिए। यदि इस वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।